tabby में अपना account kaise banaye. tabby में अपना अकाउंट बनाने के लिए आप जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको आना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में आने के लिए आप सिंपली यहाँ पर मोर पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप फिर यहाँ पर मोर पे क्लिक कर देंगे। मोर पे क्लिक करने के बाद tabby account बनाने के लिए आपको यहाँ पर एक लिंक मिल जाएगी। आप सिंपली इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देंगे और tabby में अपना अकाउंट बनाने के बाद आपको 25 रियाल का कैशबैक फ़ौरन मिल जाएगा। और tabby में अपना अकाउंट बनाने के बाद आप पैसा कमा सकते हैं, यानी आप रियाल आसानी से कमा सकते हैं। रियाल कैसे कमाएंगे इस वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगा आप कैसे रियाल कमा सकते हैं, यानी आप पैसा कैसे कमा सकते हैं tabby के ज़रिए। लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर एक्सेप्ट इनवाइट के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसी तरह एक्सेप्ट इनवाइट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सऊदी अरबिया, अगर आप सऊदी में रहते हैं तो आप इसको सऊदी अरबिया पे ही रहने देंगे और अगर आप किसी और कंट्री में रहते हैं तो आप इसको चेंज कर लेंगे। इसके बाद फ़ोन नंबर में अपना एक मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। मोबाइल नंबर इंटर करते वक्त आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है, फाइव से पहले जो ज़ीरो ज़ीरो आपको नहीं इंटर करना है, फाइव से स्टार्ट करना है। अपना मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप इंटर कर देंगे। कोड इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद Email id में आप अपनी एक Email id इंटर कर देंगे। अगर आपको अपनी Email id नहीं पता है तो आपके मोबाइल के प्ले स्टोर में आपको आपकी Email id मिल जाएगी। और जैसे अगर आपकी Email id नहीं बनी तो कैसे बनाएं अपनी Email id आप आसानी से बना सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। और आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है, Email id में शुरू में, बीच में, आखिर में कोई भी स्पेस नहीं होनी चाहिए, यानी कोई भी खाली जगह नहीं होनी चाहिए। इसके बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद नीचे गेट the app के ऊपर क्लिक कर देंगे। गेट the app पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं tabby shop now pay later है। इसके बाद आप इस एप्लीकेशन को यहाँ पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करते वक्त अगर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है तो नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद नीचे बाएं तरफ स्किप पे क्लिक कर देंगे। स्किप पे क्लिक करने के बाद tabby एप्लीकेशन डाउनलोड होने लगेगा। और आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, अगर आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से आप tabby एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो आपको 25 रियाल का कैशबैक नहीं मिलेगा। अगर आप जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे आप डाउनलोड करेंगे तो आपको 25 रियाल का कैशबैक मिलेगा। डाउनलोड करने के बाद आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर यूनाइटेड अरब अमीरात से और Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Egypt, Qatar है, आपको इतनी कंट्री मिल जाएगी। अब आप इन सब में से किस कंट्री में रहते हैं उस कंट्री के ऊपर क्लिक कर देंगे। कंट्री के ऊपर क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है तो नो प्रॉब्लम, आप ऊपर यहाँ पर क्लिक करके वापस आएंगे। वापस आने के बाद नीचे यहाँ पर है प्रोफाइल के आइकन के ऊपर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद लॉगिन और साइन अप के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद अपना एक मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। मोबाइल नंबर इंटर करते वक्त आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है, फाइव से पहले जो ज़ीरो ज़ीरो आपको नहीं इंटर करना है, फाइव से स्टार्ट करना है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप इंटर कर देंगे। और आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, अगर आप सऊदी में रहते हैं तो आपका Nafath एप्लीकेशन में लॉगिन होना चाहिए। अगर आपका Nafath एप्लीकेशन में लॉगिन नहीं तो लॉगिन कैसे करें, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। tabby में अपना अकाउंट बनाने के बाद आप Noon से और अमेजोन से और ढेर सारी वेबसाइट से किसी भी कंपनी की मोबाइल या फिर आप कोई भी सामान खरीदना चाहते हैं किस्त पर tabby के ज़रिए आप खरीद सकते हैं चार किस्तों पर बिना कोई इंटरेस्ट के, यानी बिना कोई सूद के, यानी बिना कोई ब्याज के। जैसे अगर आप कोई भी सामान खरीदेंगे किस्त पर tabby के ज़रिए Noon से या फिर अमेजोन से या फिर आप किसी भी वेबसाइट से, तो जो पहली किस्त होगी आपको उसी वक्त पहली किस्त पे करनी पड़ेगी सामान को खरीदते वक्त। इसके बाद तीन किस्त आपको तीन महीने के अंदर में पे करनी पड़ेगी बिना कोई सूद के, यानी बिना कोई ब्याज के। जैसे अगर आप Noon से किसी भी कंपनी की कोई भी मोबाइल आप खरीदना चाहते हैं किस्त पर tabby के ज़रिए, तो कैसे खरीदें, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। कोड इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर वेरीफाई your national ID के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फुल नेम में अपना पूरा नाम इंटर कर देंगे और साथ में अपने फादर का नाम भी इंटर कर देंगे, यानी आपके इकामे पर जो भी आपका और आपके फादर का नाम लिखा होगा उस सारे नाम को आप यहाँ पर इंटर कर देंगे फुल नेम में। इसके बाद नेशनल आईडी और रेजिडेंसी नंबर इकामा में अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ में जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी, यानी आपके इकामे पर जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी सेम उसी डेट ऑफ बर्थ को आप यहाँ पर इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे कंफर्म डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। कंफर्म डिटेल्स के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक नंबर मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे 20 नंबर मिला है। आपको भी इस तरह का कोई भी नंबर मिल जाएगा। जो भी आपको नंबर यहाँ पर मिलेगा उस नंबर को आपको याद करके रखना, यही नंबर अभी आगे काम आएगा। इसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद ओपन Nafath app पे क्लिक कर देंगे या फिर आप यहाँ पर क्लिक करके आप Nafath एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद नीचे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपको शुरू में जो नंबर मिला था सेम उसी नंबर के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे मुझे शुरू में 20 नंबर मिला था तो मैं यहाँ पर 20 नंबर के ऊपर क्लिक कर देता हूँ।
नंबर के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको अपने Nafath का पिन एंटर करना होगा, सिक्स डिजिट वाला यानी छः हिस्सों वाला यानी छः अंक वाला। जब आप Nafath application में लॉगिन कर रहे थे, लॉगिन करते वक्त अपने Nafath का जो पिन आप बनाए थे सिक्स डिजिट वाला यानी छः हिस्सों वाला यानी छः अंक वाला, वही पिन आप इंटर कर देंगे। अपने Nafath का पिन इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपके mobile का सामने का कैमरा ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। इसके बाद आप अपने फेस को अपने mobile के कैमरे के सामने लेकर आएंगे, यानी आप इस सर्कल के बीच में लेकर आएंगे अपने फेस को। इसी तरह अपने फेस को सर्कल के बीच में लाने के बाद नीचे ये जब बटन ग्रीन हो जाएगी, आप इस बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसी तरह ऊपर आप देख सकते हैं सक्सेस। इसके बाद आप पहले वाले पेज पर आएंगे, यानी आप tabby application के पेज पर आएंगे। इसी तरह tabby application के पेज पर आने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेशनल आईडी सक्सेसफुली वेरीफाइड है। इसके बाद नीचे डन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद प्रोवाइड एडिशनल डिटेल्स के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर हैं what is your monthly income में आपकी एक महीने की सैलरी कितना उतना आप इंटर कर देंगे। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा भी इंटर कर देंगे नो प्रॉब्लम। इसके बाद यहाँ पर अगर आप मंथली इनकम में पंद्रह सौ इंटर किए हैं तो आप यहाँ पर तीन सौ या फिर पाँच सौ इंटर कर देंगे। और अगर आप मंथली इनकम में दो हज़ार या फिर आप तीन हज़ार इंटर किए तो आप यहाँ पर एक हज़ार या फिर पंद्रह सौ इंटर कर देंगे, नो प्रॉब्लम। और अगर आप मंथली इनकम में चार हज़ार या फिर पाँच हज़ार इंटर किए तो आप यहाँ पर दो हज़ार या फिर पंद्रह सौ इंटर कर देंगे, नो प्रॉब्लम। इसी तरह आप इंटर कर देंगे। अगर आपकी सैलरी बहुत ज़्यादा है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर इंटर कर देंगे, नो प्रॉब्लम। इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करके अगर आपका कोई भी बिजनेस है तो आप उस बिजनेस को यहाँ से चूज़ कर लेंगे। अगर आपका कोई भी बिजनेस नहीं तो आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ से, नीचे आने के बाद यहाँ से अदर है। इसके बाद what is your profession में आप क्या काम करते हैं उस काम के नाम को आप यहाँ से इसी तरह चूज़ कर लेंगे। अगर आपको आपका प्रोफेशन नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ से किसी एक को चूज़ कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। इसके बाद नीचे सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं डिटेल सक्सेसफुली एडेड है। इसके बाद नीचे डन पे क्लिक कर देंगे। डन पे क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है तो आप यहाँ पर गो it पे क्लिक कर देंगे या फिर अपने mobile के स्क्रीन पर कहीं पर भी आप एक बार क्लिक कर देंगे। इसके बाद अगर आप देखना चाहते हैं कि आपको 25 रियाल का कैशबैक मिला कि नहीं मिला, आप सिंपली नीचे यहाँ पर प्रोफाइल पे क्लिक कर देंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रिवार्ड्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। रिवार्ड्स पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं 25 रियाल का कैशबैक मिल गया है और 25 रियाल के नीचे देख सकते हैं ऑन होल्ड है। अभी ये 25 रियाल ऑन होल्ड है। जब आप tabby के ज़रिए Noon से या फिर अमेजोन से या फिर आप tabby application से कोई भी सामान आप परचेस करेंगे tabby के ज़रिए किस्त पर, तो आपको ये 25 रियाल मिल जाएगा, यानी आपका ये 25 रियाल कंफर्म हो जाएगा। कंफर्म होने के बाद आपका ये 25 रियाल आपके tabby के अकाउंट में मेन बैलेंस में आ जाएगा।
और आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है, ये जो कैशबैक आपको मिलेगा 25 रियाल का, ये कैशबैक की जो वैलिडिटी रहती है 30 दिन से लेकर 34 दिन तक रहती है। यानी tabby में अपना अकाउंट बनाने के बाद अगर आप 34 दिन के अंदर में कोई भी सामान tabby के ज़रिए किस्त पर Noon से या फिर अमेजोन से या फिर tabby एप्लीकेशन से कोई भी सामान खरीदेंगे तो ये 25 रियाल आपको मिल जाएगा। अगर आप 34 दिन के बाद कोई भी सामान खरीदेंगे तो आपको ये 25 रियाल नहीं मिलेगा, आपका 25 रियाल एक्सपायर हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं Noon के ज़रिए मैं एक mobile ख़रीदा था Samsung Galaxy A fifty four है, dual SIM eight G B RAM है, दो सौ छप्पन जी बी वाली फाइव जी की mobile बारह सौ नवासी रियाल में ख़रीदा था। आप देख सकते हैं अभी इस mobile में ऑफ़र चल रहा है। अगर आप इस mobile को ख़रीदना चाहते हैं या फिर आप किसी भी company की mobile को ख़रीदना चाहते हैं tabby के ज़रिए किस्त पर Noon से, तो कैसे ख़रीदें, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो की link मिल जाएगी। Noon से mobile ख़रीदने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ tabby में जो 25 रियाल का कैशबैक मिला था वो 25 रियाल मेन बैलेंस में आ गया कि नहीं आया। जैसे कि मैं tabby एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद नीचे प्रोफाइल पे क्लिक कर देंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रिवार्ड्स पे क्लिक कर देंगे। रिवार्ड्स पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये सी आर ट्वेंटी फाइव यानी पच्चीस रियाल नीचे देख सकते हैं कन्फर्मेड है, यानी 25 रियाल मेन बैलेंस में आ गया tabby के अकाउंट में। आप देख सकते हैं tabby बैलेंस के नीचे पच्चीस हज़ार है। आपको जितने भी रियाल का कैशबैक मिलेगा और आप tabby के ज़रिए आप जितना भी रियाल का कैशबैक कमाएंगे आप उस कैशबैक को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप उस कैशबैक को किस्त में भी यूज कर सकते हैं। tabby में अपना अकाउंट बनाने के बाद tabby के ज़रिए आप पैसा कैसे कमा सकते हैं, यानी आप कैशबैक कैसे कमा सकते हैं, यानी आप रियाल कैसे कमा सकते हैं। आप सिंपली tabby एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद नीचे प्रोफाइल पे क्लिक कर देंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रिफ़र अर्न के ऊपर क्लिक कर देंगे। रिफ़र अर्न के ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पर रिफ़र ये फ्रेंड के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ से व्हाट्सअप, ईमो और Gmail के ज़रिए अपने फ्रेंड या फिर आप किसी के पास भेज करें अपने tabby के अकाउंट के लिंक के ज़रिए आप पैसे कमा सकते हैं, यानी आप रियाल कमा सकते हैं। हर एक कस्टमर पर आपको 25 रियाल मिलेगा और जो आपके लिंक के ज़रिए tabby account बनाएगा उसको भी 25 रियाल मिल जाएगा, यानी दोनों को 25-25 रियाल मिल जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी लिंक के ज़रिए tabby में कोई भी अपना अकाउंट बनाएगा, tabby में अपना अकाउंट बनाने के बाद tabby के ज़रिए Noon से या फिर अमेजोन से या फिर किसी भी वेबसाइट से या फिर tabby एप्लीकेशन से कोई भी सामान tabby के ज़रिए किस्त पर खरीदेगा तो आपको 25 रियाल का कैशबैक मिल जाएगा और जो आपकी लिंक के ज़रिए tabby में अपना अकाउंट बनाएगा उसको भी 25 रियाल का कैशबैक फ़ौरन मिल जाएगा tabby के मेन बैलेंस में, यानी tabby के मेन अकाउंट में।
आप उस कैशबैक को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप उस कैशबैक को यूज भी कर सकते हैं tabby एप्लीकेशन के ज़रिए, या फिर आप किस्त में भी यूज कर सकते हैं। कोई भी सामान परचेज करते वक्त हैं या फिर आप कोई भी सामान खरीद चुके हैं तो आप उसको किस्त में भी यूज कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, tabby में तो अकाउंट बन गया, इसके बाद अपने tabby के अकाउंट में tabby एप्लीकेशन में किसी भी एटीएम कार्ड को ऐड कैसे करें। एटीएम कार्ड ऐड करने के बाद आप आसानी से Noon से या फिर अमेजोन से या फिर आप किसी भी वेबसाइट से आप tabby के ज़रिए कोई भी सामान खरीद सकते हैं। सामान को खरीदते वक्त आपको आसानी होगी। अगर आप अपने एटीएम कार्ड को tabby के अपने अकाउंट में tabby एप्लीकेशन में ऐड करेंगे तो आपको आसानी होगी कोई भी सामान खरीदते वक्त। किसी भी एटीएम कार्ड को ऐड करने के लिए आप सिंपली tabby एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद नीचे प्रोफाइल पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर पेमेंट मेथड्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे ऐड न्यू कार्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद कार्ड नंबर में आप जिस भी अपने एटीएम कार्ड को ऐड करना चाहते हैं, आपके एटीएम कार्ड के ऊपर जो भी आपके एटीएम कार्ड का नंबर होगा सेम उसी नंबर को कार्ड नंबर में इंटर कर देंगे। इसके बाद एक्सपायरेशन डेट में आपके एटीएम कार्ड के ऊपर जो भी आपके एटीएम कार्ड की एक्सपायरी डेट होगी सेम उसी एक्सपायरी डेट को आप एक्सपायरेशन डेट में इंटर कर देंगे। इसके बाद सीवीवी में आपके एटीएम कार्ड के पीछे जो भी तीन नंबर होगा सेम उसी नंबर को सीवीवी में इंटर कर देंगे। अपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स इंटर करने के बाद नीचे ऐड कार्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। ऐड कार्ड पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेंगे। थोड़ा सा वेट करने के बाद अपने जिस भी एटीएम कार्ड को ऐड कर रहे हैं उस बैंक के आपके अकाउंट में या फिर आप उस डिजिटल वैलेट के आपके अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप यहाँ पर इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। और आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, आप जिस भी एटीएम कार्ड को ऐड कर रहे हैं उस एटीएम में एक रियाल का होना ज़रूरी, यानी उस एटीएम के अकाउंट में एक रियाल का होना ज़रूरी है, तभी आपका एटीएम कार्ड ऐड होगा। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं सक्सेस है, tabby के अकाउंट में tabby एप्लीकेशन में एटीएम कार्ड ऐड हो गया है। अब आप आसानी से कोई भी सामान खरीद सकते हैं किस्त पर tabby के ज़रिए, Noon से या फिर अमेजोन से या फिर आप किसी भी वेबसाइट से या फिर आप tabby के एप्लीकेशन से।